गाईज वेलकम बैक टोवर यूट्यूब चैनल एंड फेस्बुक पेज तो आज हमने फिर से जर्नी अपनी स्टार्ट कर दी है लास्ट टाम हमने वीडियो दिखाई थी आपको डिगडोल तक तो डिगडोल वाले टनल देख सकते हैं नोड से आगे हमने जर्नी स्टार्ट कर दी है यह देखें क्वाइट अमेजिंग लग रहा है यहाँ पे व्यू और हम निकल चुके आगे रोड कंडिशन थोड़ी खराब यहाँ पे कीचड वगेड़ा है तो बाकी सब ठीक है तो देखते हैं आगे क्या कुछ रहता है रोड कंडिशन तो यह निकल चुके हम अब आगे आगे खुनी नाला वाला टनल भी आना है फिर उसके बाद पंठयाल वाला टनल भी आना है जो के बन चुका है, अब पंठ्याल में सेकंड लैन का भी काम चल रहा है, सुनने में आए कि वहाँ पे जो सेकंड लैन रहेगी वो पुराना रोड ही रहेगा, जो डेंजर रोड जहां पे सलाइड आती है, एक लैन वो रहेगी, एक लैन टरनल वाली रहेगी, तो ये कुछ है, फिल हाल, तो जो पुरानी लैन है, फिर उसका रिपियर का काम भी चल रहा है, तो ये देखें गाइस, निकल रहे हम आगे, ये देखें गाइस, यहाँ पे भी रोड कंडिशन और ठीक ठाक ही, अभी इतनी जादा बढ़िया भी नहीं है, ठीक है, ये देखें, आमेजि तो ये देखें, पहले काम हुआ था, यहाँ पे दिवारू गेरा का, तो ये देखें, ये देखें गाइस, राइट साइड में वाल चड़ी हुई है, ये शुरू में जब काम हुआ था, इस रोड का, तब ये यहाँ से रोड बनना था, तो फिर ये पॉसिबल नहीं हो पा तो ये देखें, कितना ज्यादा काम हो चुका था, यहाँ से काफी डिस्ट्रेक्शन होने लगी, पहाड, पहडों में स्लाइड आने लगी, तो ये सक्सेस्फूल नहीं हो पाया, ये पंठ्याल, इस वक्त हम हैं डिकडूल के एरिये में, तो अब निकल रहे हम आगे, खु इतनी नहीं होती है, स्लाइड भी कम आ रही हैं आजकल, तो ये कटिंग का काम रुग गया है, टरनल पे ही चल रही है, गाडिया, तो इसलिए अब इतना ज्यादा वो प्रॉल्डम नहीं हो ये इस रूड में, ये देखें गाईज, अमेजिंग व्यू लग रहा है, यहाँ को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी आल कर दें, ताकि आप क्यों नोटिफिकेशन हमारी वीडियो की आ जाए, तो ये देखें, यहाँ पर कोई चीज चाल है, छोटा सा, ये देखें गाईज, ये देखें गाईज, अब निकल रहे हैं, हम सिरी नगर वाले सी साइ कारी आज, काफी जादा रश है, अब बारिश भी आने वाली है, कुछ दिनों के बाद बारिश और सनोफॉल भी होने वाला है, तो टूरिस्ट का रश जो है काफी बढ़ने वाला है, सिरी नगर की तरफ जाने वाली गाड़ियां काफी बढ़ जाएंगे, आई हूप की फॉल होने का और बारिश हैं, तो आई हूप की क्योंके इस विंटर के सीजन में तो बारिश तो बिलकुल ही नहीं आई, तो दिसंबर जनुरी तो महीना ऐसे ही चला गया, आई हूप के फॉबरी मन्थ में बहुत जादा बारिश और बरफ देखने को मिल सकती है, हमें टू कुल इंपॉसिबल है, तो यह देखें, अब हमें खुनी नाला वाला टनल दिखने वाला है, वहां पे खुनी नाला पे एक टनल जो है, जो हमने दिखाए पीछे आपको, डिक डोल वाले, वह एक टनल जो है, खुनी नाला में भी निकलेगा, वह एक टनल जो उन में से जो स इंठ्याल में निकलेगा तो देखें गाइस ये पुराने रूड की वज़ा से यहाँ वे कुछ अच्छी सी जगा बन गए क्वार्टर सवगेरा बनाने के लिए चलो थोड़ा बहुत बेनिफिट हुई गया क्वार्टर सवगेरा बन सकते हैं जो स्पेस बनी हुई है उपर रूड की उस पर थोड़े बहुत हो सकता है बैनिफिट और ये निकले हम आगे कितने खतरनाग पहाड़ है या पे बिल्कुल वर्टिकल ये देखें अब खुनी नाला टनल भी आने वाला इतना खतरनाग इतना फेमस टनल है ये और यहां कहीं एक ये देखें यहीं यहीं पे है साइट जो एक टनल निकलने वाला यहां से भी उदिखनी रहा है तो बट ये टनल की साइट यही थी एक जो टनल यहां पे निकलेगा डिकडोल से और आगे अब सामने दिखने वाला हमें दूसरा टनल साथ में ही जो इस रोड को कनेक्ट करेगा टनल से आगी गाड़ कि अधिए गाइज अभे इंटर हो चुको हैं खुण कुपी नाला टानल में काफी फेंश जगार काफी जादा फेंश जगार है ये देख्षें क्या मैजिंग टानल है ये вмाज जबर्दस्त ये देखें सेफटी रेलिंग्स लगाई गई यहां पर लाइट दू है लाइट और राइट में बट इस वक्त लेफट वाली लाइट ही चल रही है आन है शाहिद राइट वाली भी बंद रखी है तो ये देखें जादा लंबा तो टानल नहीं है अलमोस्ट एक किलो मेटर एक किलो मेटर से भी कम है टानल ये पांच-छेसो मेटर का टानल होगा ये तो ये देखें काफी जादा डिस्टेंस कम हो जाता है इस टानल से भी तकरीबन दो किलो मेटर का डिस्टेंस कम हो जाता है इस टानल से भी ये रेखें सामने वाओ ये पंठ्याल इतना खतनाग जगा इतनी famous इतनी slide आती है second land जो बननी है यह जो आप point देख रहे हैं यहाँ पे बहुत danger point बनाएगा दो गाड़ी यहाँ पे काफी खतरा रहता है जब भी आप drive करें यहाँ पे carefully जो अब यह enter हो रहे हैं ना tunnel पीछे जो आपने and